प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों से प्रतिभाओं को तलाशने खेल एवं युवक कल्याण विभाग की शूटिंग वर्ग की टीम Rajgarh पहुंची। यहां से 7 से 16 साल के बच्चों में शूटिंग के लिए जागरूकता लाने के साथ प्राथमिक जानकारी देना और इन्हीं में से महारथियों का हुनर तलाशना इस दल का उद्देश्य था।
महानगरों की तुलना में प्रतिभाएं छोटी बस्तियों या नगरों में ज्यादा हैं। ऐसा हम नहीं शूटिंग के लिए बच्चों का चयन करने भोपाल से आए जयवर्धन सिंह का कहना है। Rajgarh में हुए प्रथम चरण के कार्यक्रम में बच्चों का हौसला बढ़ाने जिले के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक भी पहुंचे। जिस जिले के बच्चे आज शूटिंग सिलेक्शन स्थल के बाहर ही अपनी खुशी से बैडमिंटन के रैकेट में अपनी चप्पल का इस्तेमाल करते हैं, वहां संसाधनों के साथ निशाना कितना अचूक होगा। Rajgarh के ऑफिसर्स क्लब में आयोजित शूटिंग चयन में जिले भर से पहुंचे 7 से 17 साल के सैकड़ों बच्चों ने निशानेबाजी की बारीकियां सीखी। बाद में इन्हें राइफल, शॉटगन और पिस्टल से निशाना लगवाकर इनकी क्षमताओं को परखा गया। इनमें से चयनित बच्चों को भोपाल में अपना हुनर दिखाना है, जो आगे के लिए इनके और देश के नाम आगे करने में काम आएगा।
ये एक खेल विभाग का टैलेंट सर्च प्रोग्राम है, जिसके माध्यम से हम मध्य प्रदेश में, पूरे मध्य प्रदेश में शूटिंग का टैलेंट सर्च कर रहे हैं। और इस टैलेंट सर्च के माध्यम से हम जो भोपाल में एकेडमी है अपनी खेल विभाग की जो शूटिंग एकेडमी है, उसका चयन करेंगे। अभी इसके पहले हमने हरदा, खंडवा, इंदौर, मंदसौर, उज्जैन ये सभी कवर किए हैं। उसके पहले रीवा, ग्वालियर, शिवपुरी, मुरैना ये सारा जिला हमने कवर किया है। आज हमारी बारी Rajgarh में है और इसके बाद सीहोर में है।
इसके बाद सेकंड स्टेप में कहाँ इन बच्चों को चयनित करने के बाद फिर क्या होगा सेकंड?
अभी अगर ये बच्चे अच्छा यहाँ पे करते हैं, जो हमने चीज़ें सिखाई है इनको, जो बताई है अभी कुछ एक घंटे पहले, अगर वो यहाँ पे अच्छा करते हैं तो इनका सिलेक्शन भोपाल के।
जैसा आपको विदित है, माननीय मुख्यमंत्री महोदय का निर्देश है कि हम लोग का मध्य प्रदेश में टैलेंट सर्च करना है। पूर्व में भी हम लोग के द्वारा आउटडोर एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज करके हम लोगों ने टैलेंटेड बच्चे सर्च करके भोपाल एकेडमी के लिए भेजे गए थे। पुनः उसी अनुक्रम में शूटिंग कंपटीशन ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। जो भी बच्चे शूटिंग में अपनी विधा को न यहाँ पर है ना प्रूव करने में सफल होंगे, उसको हम एकेडमी भेजेंगे। वहाँ पर उन लोग को हम लोग ग्रूमिंग और ट्रेनिंग देंगे ताकि राष्ट्रीय स्तर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के वो खिलाड़ी बन सके।
सर, आपको लगता है क्या इन ग्रामीण क्षेत्रों में प्रतिभाएं छुपी हैं जो अभी आपने देखा इस हिसाब से कुछ बच्चे?
हाँ, जहाँ तक मेरा अनुभव है पूर्व का और वर्तमान।
ये मध्य प्रदेश शासन की हमारे 17 एकेडमी है, उसमें से शूटिंग एकेडमी जो पहली एक ऐसी एकेडमी है जो कि सभी ब्लॉक मतलब जिला मुख्यालय पे जा जा के टैलेंट सर्च का बच्चों का चयनित कर रही है।
जी जी
और जो अपना सौभाग्य है कि हम लोगों ने प्रचार प्रसार अच्छा काफ़ी किया है, इसलिए मतलब 150-200 बच्चे अपन को मिल चुके हैं।
जी
तो अभी जो बच्चों की जो ट्रेनिंग वगैरह अपनी चालू स्टार्ट हो गई है, तो अभी इसमें से जो चयनित होके जाएंगे बच्चे, जितने बच्चों की सिलेक्शन होंगे वो संभाग मुख्यालय जो भोपाल होगा, फिर एक बार वो स्टेट पे, मतलब ये फोर स्टेप पे हो रहा है। तो इस प्रकार से वे बच्चों को टैलेंट के लिए, और पहली बार इतना अच्छा।